हफ्ते का आखिरी दिन और सीरीज का पहला दिन, दोनों में से आप तय कर लीजिए आपको किसके साथ रहना है, क्योंकि आज है बड़ा एक्शन पैक दिन और दुनिया भर के बाजारों से खस्ता हाल संकेत, कमजोरी के साथ October सीरीज की शुरुआत के आसार, उसके बाद क्या, बस सबसे बड़ा सवाल यही है और अगला फोकस पूरे एक घंटे इसी पर रहने वाला है। स्वागत आपका share bazar live में। नमस्कार, मैं हूं अनिल सिंघवी।
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी और जानेंगे अनिल जी से कि किस तरह से करें आज की तैयारी, इस सीरीज की तैयारी, इस तिमाही की तैयारी, नई छिमाही की तैयारी, और भी कुछ बचा हो तो वो भी बोल दीजिए सर।
क्या बात है <laughs> बहुत कुछ आ चुका है और बिल्कुल, और इसकी तैयारी बहुत दमदार तरीके से करेंगे। उससे पहले आइए देख लेते हैं इस वक्त आज के ट्रिगर्स क्या हैं और उसके दम पर फिर हम आगे बढ़ेंगे। america में कमजोरी हुई, उम्मीद से ज़्यादा नहीं, कहीं ज़्यादा उम्मीद थी मजबूत रहेंगे वहाँ के बाजार। पौने दो सौ, दो सौ पॉइंट ऊपर डाउ फ्यूचर्स से उसके मुकाबले में लगभग लगभग साढ़े पाँच सौ, छः सौ पॉइंट गिर कर बंद हुए हैं डाउ पर और लगातार पाँच दिनों से नैस्डैक है कमज़ोर। ओके, सो america कमज़ोर, एशिया में भी कमज़ोरी वैसी ही दिख रही है और बड़े ही कमज़ोरी के साथ जो बाजार खुले हैं वो ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं। नेचुरल गैस के दाम बासठ परसेंट बढ़े हैं। Zee Business की बड़ी और एक्सक्लूसिव खबर पर मुहर लगती हुई दिख रही है। एक और बड़ी खबर जो सबसे पहले आपको Zee Business ने दी थी, यहाँ मुहर लगती हुई। एक दमदार लिस्टिंग की तैयारी, ऐतिहासिक आईपीओ अब तक सबसे ज़्यादा रेस्पॉन्स लेने वाला, 300 गुना भरने वाला parasdefence आज लिस्ट होगा। दमदार लिस्टिंग, थोड़ी देर में विश्लेषण करेंगे लिस्टिंग को लेकर भी। और सितंबर तिमाही की, सितंबर के महीने के ऑटो बिक्री के आंकड़े आज जारी होंगे। कमर्शियल व्हीकल्स की अच्छी रहनी चाहिए, पैसेंजर व्हीकल्स पर रहेगा दबाव। तो ढेर सारा एक्शन है आज पहले दिन, क्योंकि आज महीने का भी पहला दिन है, सीरीज का भी पहला दिन है, दोनों एक साथ आ गए तो फिर एक्शन ज़्यादा है।
जी, सीरीज का भी पहले दिन। बिल्कुल सर, अब वही मैं सोच रहा था, नई सीरीज की बात पहले करें या फिर ये जो ग्लोबल मार्केट्स हुआ है वो इतनी सारी चीज़ें आज आ रही हैं, दो लिस्ट, नई लिस्टिंग भी है, आईपीओ भी बंद हो रहा है और साथ ही इतना सारा और भी एक्शन है, कहाँ से करें शुरुआत सर?
कहाँ से शुरू करें, वही वाली बात, कहीं से भी करें, कहीं से भी करें आप, मैं पॉजिटिव ही हूँ।
पॉजिटिव है ना, तो फिर पॉजिटिव संकेतों से ही बात करते हैं जो आप बता बात कर रहे थे नई सीरीज की।
<laughs> तो नई सीरीज से कर लेते हैं, बिल्कुल। हाँ, सो बेसिकली क्या है, आ, आप देखिए, दो तीन अच्छी चीज़ें हैं October की सीरीज की शुरुआत में।
जी।
पहला तो October का इतिहास, ये सबसे बढ़िया है।
हम्म।
इतिहास ये कहता है 2018 को छोड़ दें जहां आठ परसेंट nifty गिरा था, ठीक है। अब सिर्फ 2010 से लेकर 2020 के बीच में सिर्फ एक, और वो शायद 2018 के चुनाव के पहले का थोड़ा सा वो उस समय डर था कि शायद वापस बीजेपी सरकार में आएगी नहीं आएगी, उस लिहाज से थोड़ा सा, और एनबीएफसी का भी उसी वक्त हुआ था जो आईएलएफएस का जो मामला हुआ था, दोनों चीज़ों को साथ में मिलाकर जो करेक्शन हुआ था उस समय, लिक्विडिटी संकट और साथ ही साथ पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी, वो आठ परसेंट।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। एनबीएफसीज का भी I think उसी में प्रॉब्लम चल रही थी, उसी वक्त हुआ था। जी, करेक्ट। बिल्कुल।
अदरवाइज 2010 से लेकर देखिए दो, 2020 तक एक भी नेगेटिव क्लोज नहीं, नेगेटिव क्लोज भी नहीं है।
नेगेटिव क्लोज नहीं है।
सो, अब आपको October में एक ही चीज़ से डरना है, क्या ग्लोबल मार्केट धड़ाम से गिर जाएँगे? अब अब अगर कोई बाहर कुछ हो जाए वो तो पता नहीं, अगर बाहर कुछ खराब नहीं होना है तो हम ट्रेंड के साथ रहेंगे।
जी।
और ट्रेंड में यह है कि दो से पाँच परसेंट तक की तेजी आराम से October में बनती है, अब तक का जो ट्रेंड है आठ आठ परसेंट की भी बनी हुई है।
बिल्कुल, बड़ी
सो October की सीरीज से ऐतिहासिक तौर पर डर नहीं लगना चाहिए, लेकिन हाँ ऐतिहासिक तौर को छोड़कर अगर आप न्यूज़ फ्लो के लिहाज से देखें वो तो किसी को पता नहीं।
जी।
अगर आपका व्यू यह है कि ग्लोबल बहुत ख़राब हो जाएंगे, टूट जाएगा, गिर जाएगा, america बिल्कुल टॉप बना चुका है, अब वापस कभी वो लेवल जल्दी में दो पाँच साल में नहीं देखने वाले हैं, तब तो एक अलग व्यू है, तब तो आप इस सीरीज़ में भी गिर जाएं तो कौन सी बड़ी बात है। और स्पेशली जब पिछली सीरीज़ आपने 800-900 पॉइंट की तेज़ी पर देखी, 1800 पॉइंट के आसपास की आपकी तेज़ी बैंक nifty में हुई है, तो वो आप व्यू के साथ जा रहे हैं तब तो अलग बात है। लेकिन मेरा मानना वैसा नहीं है, मेरा मानना वैसा नहीं कि मैं मैं कोई October की सीरीज में ग्लोबल पूरा मेल्ट डाउन हो जाए, ख़राब हो जाए, सब कुछ बिगड़ जाए, सात आठ पाँच परसेंट गिर जाए, ऐसा मुझे तो नहीं लगता।
जी। परेशानी।
कम से कम फिर हो जाए तो मुझे नहीं पता, मैं अपना अपने हिसाब से अंदाज लगाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो पहली चीज़ तो ये। दूसरी चीज़ ये कि जो एफ I के इंडेक्स लॉन्ग में पोजीशन में जो रोल ओवर हुई है वो सत्तावन परसेंट के आसपास की है, तो वो भी कोई खास ऐसा नहीं है दीप की मतलब बहुत हेवी पोजीशंस हो।
जी।
सत्तावन percent index long position manageable है। जो नई सीरीज की शुरुआत हम nifty के ओपन इंटरेस्ट के साथ कर रहे हैं वो भी कम है, लगभग लगभग एक करोड़ सोलह लाख शेयर के आसपास की हमारी जो पिछली सीरीज के मुकाबले में कम है। रोल ओवर जो हुए हैं वो कम हुए हैं, सेवेंटी फाइव परसेंट ही रोल ओवर है nifty में, जबकि पिछली सीरीज में चौरासी परसेंट है।
हम्म।
कम रोल ओवर हुए यानी कि लॉन्ग साइड पर रोल ओवर कम हुए हैं, पहली चीज़। दूसरा, बैंक nifty में रोल ओवर थोड़े से बढ़कर आए लेकिन वो लॉन्ग साइड पर हैं, हालांकि वो अच्छी बात नहीं है, आज सीरीज़ की शुरुआत में थोड़ा सा शायद वहाँ पर दबाव दिखे।
जी।
तो ओवरऑल आप अगर आप देखेंगे तो मुझे नहीं लगता कि कहीं कोई खास दिक्कत वाली बात है। और पिछली सीरीज़ हमने एफ I की लॉन्ग पोजीशन पैंसठ परसेंट पे की थी, इस बार सत्तावन परसेंट पे है, तो हम वहाँ पर भी हल्के होकर जा रहे हैं। तो ओवरऑल ये कह सकते हैं कि पिछली सीरीज़ के मुकाबले में इस सीरीज़ में मार्केट थोड़े हल्के हैं।
हम्म।
October की सीरीज़ ऐतिहासिक तौर पर आपका साथ देती है। सो एक ही रिस्क है, ग्लोबल सेल ऑफ। अगर आपका व्यू है कि ग्लोबल मार्केट ख़राब है तो अलग बात है, और अगर आपका व्यू ये नहीं है कि ग्लोबल मार्केट्स में बहुत बड़ी समस्या नहीं है, रनिंग करेक्शन है, छोटे मोटे आ सकते हैं, आ रहे हैं, आएंगे, तो फिर ठीक है।
हम्म।
तो, तो मैं दूसरी तरफ हूँ कि हल्के फुल्के करेक्शन के बाद ग्लोबल मार्केट्स आपके लिए जो मौका दे रहे हैं वो October की सीरीज़ में आपके लिए सिमिलरली, जैसा कि सितंबर की सीरीज़ पहले हाफ में मजबूती की हमने बात की थी, दूसरे हाफ में प्रॉफिट बुकिंग के, इस सीरीज में मैं ये कहूँगा पहले हाफ में प्रॉफिट बुकिंग, दूसरे हाफ में मजबूती।
जी। जी। दूसरा।
तो जो सितंबर की सीरीज में सेकंड हाफ में हमको करेक्शन की शुरुआत दिखी है, वो करेक्शन की शुरुआत इस सीरीज की शुरुआत में रह सकती है, और उसमें आपको खरीदारी के बेहतरीन दमदार मौके ढूंढने हैं ताकि आपकी दिवाली बेहतरीन हो।
हम्म। राइट, समझ गया सर। चलिए, तो तैयारी उसी की है फिर।
हाँ, श्राद्ध पक्ष चल रहे हैं,
हम्म।
लेना चाहिए। नवरात्रि, दशहरा, दिवाली, बढ़िया है।
और आज भी हम कुछ स्पेशल प्रोग्रामिंग लेकर आ रहे हैं सर व्यूअर्स के लिए।
स्पेशल प्रोग्रामिंग बिल्कुल है और आज स्पेशल प्रोग्रामिंग आप सब देख रहे होंगे कि ये अभी आने सवाल आने शुरू भी अरे ये क्या है, आज शनिवार शुक्रवार नहीं है क्या? मतलब लोग वैसा है ना मामला कि ड्रेसअप से देखते हैं, अच्छा आज डे कौन सा है। <laughs> तो आज ये विशेष परिधान जो आप देख रहे हैं मेरे और दीप के साथ में, वो इस वजह से कि दो October यानी कि कल गांधी जयंती है और आज हम एक विशेष शो करने जा रहे हैं, गांधी जयंती मनाने भी जा रहे हैं। तो निवेश की गांधीगिरी, ये ग्यारह बजे हमारा एक विशेष शो होगा। उसमें हम आपको ये बताएंगे कि गांधी जी के जो खास उपदेश रहे हैं, जो उन्होंने बड़ी बड़ी बातें कही है, उन्हें आप अपना कर प्रैक्टिकल तरीके से, प्रैक्टिकल तरीके से।
हम्म बिल्कुल, यस,
क्योंकि देखिए एक चीज़ आपने देखी, वो मूवी आई थी संजय दत्त वाली, आ, लगे रहो मुन्ना भाई।
हाँ हाँ, लगे रहो मुन्ना भाई। हम्म
तो गांधी जी ने बहुत कुछ चीज़ें सिखाई, लेकिन जिस आसान भाषा में उन्होंने सिखाने की कोशिश की, लोगों की समझ में आई, बैठी दिमाग में कि गांधी जी क्या कहना चाहते थे, तो प्रैक्टिकली हम कैसे कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, हाँ बिल्कुल
कमोबेश हम उसी लाइन पर आसान भाषा में गांधी जी ने जो कुछ कहा है वो किस तरह से इन्वेस्टमेंट फिलोसॉफी में फिट बैठता है और आप और हम उससे क्या सीख सकते हैं, इस पर ग्यारह बजे का ये विशेष शो मिस मत कीजिएगा मेरे और दीप के साथ।
बिल्कुल बिल्कुल, तो नजर आएगी सर, इंतज़ार है और बड़ा इंटरेस्टिंग शो है, ज़रूर देखें ग्यारह बजे आज सुबह निवेश की गांधीगिरी। चलिए, तो सीरीज़ की तो हम शुरुआत कर रहे हैं, पर आज दिन का भी ट्रेड निकालना है और जिस तरह से ये ग्लोबल संकेत आए हैं, कैसे देखें इन्हें? परसेंटेज एक डेढ़ परसेंट, बट पॉइंट्स साढ़े पाँच सौ और उसके बाद आज सुबह फिर से दो सौ।
ऑनेस्टली दीप, कहने के लिए कहते हैं कि परसेंटेज देखे, लेकिन पॉइंट देखे बगैर रहा थोड़ी जाता है और <clears throat> वो इम्पैक्ट तो आता ही है,
रहा नहीं जाता सर। हम्म बिल्कुल
वो इम्पैक्ट आना भी चाहिए वो ट्रेडर्स के लिए, इन्वेस्टर्स को नहीं।
जी, हाँ।
अगर आप इन्वेस्टर हैं, आपको परसेंटेज ही देखना है, कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, कितना परसेंट गिरा, <coughs> माफ कीजिएगा, आधा परसेंट, एक परसेंट, बस आपको वही देखना है, नहीं तो आप है ना हड़बड़ा जाएंगे।
जी, हम्म
हज़ार पॉइंट की sensex में गिरावट तीस हज़ार के, बीस हज़ार के sensex पे अलग होती थी, साठ हज़ार पे अलग होती है।
जी बिल्कुल।
इसलिए हम इन्वेस्टर्स को तो परसेंटेज के लिहाज से वही तरीके से आपको जाना है। अब आइए ग्लोबली हो क्या रहा है, कमोडिटी मार्केट में जो कोहराम है, ऊपर नीचे हो रहे हैं, जो अब अब एक्चुअली बेसिकली क्या हो रहा है कि लोगों को समझ में आ नहीं रहा कि कमोडिटीज़ का होगा क्या, क्या वाकई में लंबे समय तक ऐसी तेज़ी रह सकती है।
जी। हम्म जी,
आप दिल से पूछेंगे तो कहेगा नहीं नहीं इतना तो कभी हुआ नहीं। दिमाग ऐसा कहता है कि अरे सब तरफ सप्लाई इशू है, डिमांड स्ट्रॉन्ग है, तो क्या होगा। सो वो कंफ्यूजन वाला जहां माहौल होता है वहाँ मार्केट थोड़ा रिएक्शन अलग तरीके से करता है और वही होता हुआ दिख रहा है।
ज़रूर हम्म
डर ये है कि अगर इतनी कमोडिटीज़ महंगी है तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा।
हम्म
अब इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा, उसमें भी लाइफ में कंफ्यूजन दूसरा है कि इन्फ्लेशन बढ़ने पर फेड ब्याज दरें बढ़ा सकता है, है ना, लेकिन इन्फ्लेशन कौन सा चाहिए फेड को?
यस हम्म
फेड को डिमांड साइड वाला इन्फ्लेशन चाहिए, सप्लाई साइड वाला नहीं चाहिए कि सप्लाई नहीं है इसलिए इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, पावर की शॉर्टेज इसलिए पावर के दाम बढ़ रहे हैं, पावर की शॉर्टेज गैस के दाम बढ़ रहे हैं, क्रूड के दाम, वो थोड़ी चाहिए।
एग्जैक्टली, सप्लाई साइड वाला नहीं। करेक्ट। जी।
आप और हम ज़्यादा कंज्यूम करें, ज़्यादा गैस की डिमांड हो, ज़्यादा पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की डिमांड हो और फिर दाम बढ़े, वो तो फेड को चाहिए, तभी तो इकोनॉमी मजबूत होगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
सिर्फ सप्लाई साइड इशू से इकोनॉमी मजबूत नहीं होती, ये फेड भी समझता है। लेकिन उससे पहले मार्केट का अपना तरीका है प्रॉफिट बुकिंग करने का, बिकवाली करने का, और वो होता दिख रहा है। मेरा ये समझना है दीप, आज आज का सेशन और america में आपको मुश्किल भरा निकालना पड़ सकता है, लेकिन अगले हफ्ते से आप अमेरिकी बाजारों को स्टेबल होते हुए भी देख सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली फंडामेंटल्स पर और कोर पर अगर अमेरिकी america के बाजार जाएंगे तो फिर आपको चीज़ें ठीक होती हुई दिखेगी।
यस।
तो हल्के फुल्के रनिंग करेक्शन से आप इन, इन, इनकार नहीं कर सकते और वो होता दिख रहा है। तो मेरा स्ट्रॉन्ग बोल्ड कॉल ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा सोमवार तक, आज और सोमवार के बीच में अमेरिकी बाजार कहीं ना कहीं स्टेबल होने की कोशिश करेंगे या अपना करेक्शन पूरा करने की कोशिश करेंगे और फिर रिकवरी देंगे, और तब आपको उस रिकवरी के लिहाज से खरीदारी करनी है।
हम्म। जी।
और इस लिहाज से भारतीय बाजारों में भी हो सकता है आज या हो सकता है सोमवार तक। मेरा तो मानना है आज ही जितना खराब होना है शायद आज ही हो जाए।
हम्म।
आज के बाद सोमवार से हम थोड़ा ठीक होना शुरू करेंगे या सोमवार को और नीचे खुलकर फिर ठीक कर होना शुरू करेंगे, क्योंकि हो सकता है आज फिर से america 200 पॉइंट नीचे दिख रहा है, फ्यूचर्स खराब हो जाए।
करेक्ट। यस।
दूसरी बात और है कि काफ़ी हद तक हम america में कमजोरी होगी, कुछ हद तक तो हम पचा चुके थे।
यस।
कल एक्सपायरी का प्रेशर भी था, लेकिन फिर भी हम बात भी ये कर रहे थे कि भारतीय बाजार आजकल प्रेडिक्ट करने की कोशिश ज़्यादा करता है अमेरिकी बाजार को, और उस हिसाब से हमें लग रहा था कि शायद ख़राब हो सकता है, भले डाउ फ्यूचर्स मजबूत दिख रहा हो।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
सो ठीक है, बहुत डरने घबराने की ज़रूरत नहीं। एक सत्रह हज़ार नौ सौ पचास से अगर आप सत्रह हज़ार दो सौ पचास, सात सौ पॉइंट का करेक्शन पूरा कर लें, जो कि लगभग लगभग चार परसेंट के आसपास का होता है, तीन से पाँच परसेंट का करेक्शन मुझे चाहिए हमेशा से रनिंग करेक्शन के तौर पर।
कभी भी आ सकता है। हम्म।
और ये हमेशा से तीन से पाँच परसेंट का करेक्शन बाजार के लिए हेल्दी रहा है, वापस से एक बढ़िया अपसाइड बनने के लिए, क्वालिटी स्टॉक्स खरीदने के लिए वो आपके लिए फ़ायदे की बात होगी। जी।
चलिए तो ठीक है, आज देखते हैं फिर कैसा मूवमेंट आता है। नई लिस्टिंग सर, इस पर भी आपकी राय जाननी है, पर आइए एक बार फिर सेटअप भी समझ लेते हैं। ये ग्लोबल तो नेगेटिव दिख ही रहा है, बाकी संकेत क्या हैं और लेवल्स?
एफ I नेगेटिव है, डी I neutral है, एफ एन ओ पॉजिटिव है मेरे लिए, और सेंटिमेंट कॉशियस है, ट्रेंड पॉजिटिव है।
जी।
ट्रेंड में अभी तक बदलाव नहीं, और ये ट्रेंड में बदलाव तभी होगा दीप जब सत्रह हज़ार तीन सौ पच्चीस, सत्रह हज़ार चार सौ की रेंज के नीचे आप बंद होते हुए दिखे। इनफैक्ट आप, आपको याद होगा दीप, आठ ट्रेडिंग सेशन तक nifty न सत्रह तीन सौ के नीचे बंद हुआ, न सत्रह चार सौ के ऊपर बंद हुआ, करेक्ट। उसके बाद जिस दिन सत्रह चार सौ के ऊपर बंद हुआ, वो सत्रह चार सौ के ऊपर बंद नहीं हुआ, सीधा सत्रह पाँच सौ के ऊपर बंद हुआ। सत्रह पाँच सौ उन्नीस मुझे अच्छे से याद है, वो क्लोजिंग मिली थी, करेक्ट।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल।
सो इसलिए मेरे लिए ये है कि सत्रह तीन सौ पच्चीस, सत्रह चार सौ रेंज ये क्लोजिंग बेसिस पे सबसे ज़्यादा अहमियत है। इस रेंज के नीचे इनफैक्ट आप ये रख लीजिए सत्रह तीन सौ के नीचे बंद हो तो ये आपको अब फ्रेश डरना है, जितने डरे हो उतने ठीक है।
हम्म।
<laughs> अब फ्रेश डरना तब है जब सत्रह तीन सौ, दो सौ, सो बेसिकली जो डेटा मुझे बता रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि 17,250 से लेकर 17,400 ये 150 पॉइंट की रेंज जो है nifty पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, स्ट्रॉन्ग बाय जोन है।
ओके, बाय जोन भी है।
बाय जोन भी है, सपोर्ट भी है, शॉर्ट कवरिंग का भी लेवल भी है। अब वो आज आ जाए वेल एंड गुड, आज ही कर लीजिए। आज नहीं आए सोमवार को आए तो सोमवार को करिए, वहाँ पर खरीदारी भी करनी है। और जो लोग म्यूचुअल फंड में टाइम करने के लिए बैठे हुए हैं कि बहुत टाइम हो गया हम पैसा लगाना चाहते थे लगा नहीं पाए, उनके लिए भी इस रेंज में <coughs> सत्रह दो सौ पचास सत्रह चार सौ की रेंज में, डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। वैसे आएगा नहीं, आए तो फिर वही वाली राय, जब मैंने कहा था कि सोलह नौ सौ सत्रह एक सौ आएगा तो मैं खुद अपना पैसा लगाऊंगा, आज भी फिर कह रहा हूँ वहाँ भी लगाएंगे, हंड्रेड परसेंट लगाएंगे।
हम्म जी,
तो इसलिए आएगा नहीं, आए तो लगाना।
हम्म
या ठीक है, इस बार का करेक्शन पिछले बार के मुकाबले में थोड़ा सा आपको ज़्यादा दिख रहा है या एक तरफा नहीं दिख रहा है, वो जैसे जैसे आप मार्केट में हायर लेवल पर जाएंगे वो होगा, लेकिन ऐसा कोई बहुत चिंता करने की ज़रूरत अभी तक नज़र नहीं आती।
यस, चलिए अच्छी बात है, ये तो चिंता करने की बात नहीं है। इंपॉर्टेंट कुछ लेवल्स जिससे पहले ट्रेंड भी नहीं बदलने वाले, तो वो भी परेशानी की बात नहीं है। जोन्स और रेंज क्या रहेगी सर फिर?
सत्रह चार सौ, सत्रह चार सौ चालीस सपोर्ट जोन है, एग्जैक्टली वहीं पर खुलने के संकेत nifty दे रहा है। इसके नीचे सत्रह दो सौ पचहत्तर, सत्रह तीन सौ पचास शॉर्ट कवरिंग और फ्रेश खरीदारी की रेंज है। ऊपर में सत्रह पाँच सौ पचहत्तर, सत्रह छः सौ पच्चीस हल्की फुल्की रुकावट, पार करके निकलेंगे नहीं, निकले तो सत्रह सात सौ, सत्रह सात सौ पचास स्ट्रॉन्ग सेल जोन अब आपके लिए रहेगा। बैंक nifty छत्तीस नौ सौ पचास, सैंतीस एक सौ पचास खरीदारी की रेंज। <coughs> और दीप एक चीज़ और बता दूं कि अगर जो खरीदारी की रेंज और आवाज़ धीमी लग रही है तो ये ना सोचे कि क-, मतलब कहीं डर या जोश में कमी है या एस nifty देखकर मैं भी आशीष की तरह घबरा रहा हूँ।
जी सर। हम्म
<laughs> वाकई में गला काफ़ी ख़राब है, बड़ी मुश्किल से काम चल रहा है दो दिन से, तो इसलिए आवाज़ में थोड़ा दम कम है, <laughs> मार्केट की वजह से नहीं है, ये इत्मीनान रखें।
जी बिल्कुल, दो दिनों से। हम्म मार्केट ऊपर गया तो आ जाएगी बात।
<laughs> हाँ, ये हो सकता है मार्केट खराब होने से आवाज़ खराब नहीं होगी, ऊपर अच्छा होने से आ सकती है, इस बात की संभावना से इनकार नहीं कर सकते। तो <clears throat> छत्तीस हज़ार छः सौ पचहत्तर, छत्तीस हज़ार आठ सौ पचास ये स्ट्रॉन्ग बाय जोन है। अगर बैंक nifty इस रेंज में आज पहुंचता है तो आपको दो लेवल और बताना चाहता हूं दीप।
हम्म
छत्तीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस पिछली बार जो करेक्शन हुआ था उसमें बैंक nifty का लो छत्तीस पाँच सौ पच्चीस का बना था और nifty का लो सत्रह तीन सौ छब्बीस का बना था।
यस,
तो सत्रह पाँच सौ के आसपास और सत्रह तीन सौ के आसपास ये nifty और बैंक nifty पर बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है कि पिछले करेक्शन में हम वहां से घूमकर सत्रह हज़ार नौ सौ सैंतालीस तक पहुंचे हैं, सैंतीस हज़ार अड़तीस हज़ार तीन सौ सतहत्तर तक पहुंचे।
हम्म जी
तो वहाँ जब तक उस उन लेवल्स को पीछे वाले लेवल्स को नहीं तोड़ें तब तक हम मजबूती में चिंता की बात नहीं, ये सिंपल है।
ठीक है सर।
ठीक है, अब आइए आज की रेंज, नहीं nifty की, बैंक nifty के हाई रेंज सैंतीस चार सौ पच्चीस, सैंतीस छः सौ पचहत्तर छोटी रुकावट, सैंतीस सात सौ पचास, नौ सौ परफेक्ट सेल जोन।
हम्म बैंक nifty के लिए
डे रेंज 440 600, 17 440, 17 600 दिन की छोटी रेंज है। सत्रह तीन सौ पचहत्तर, सत्रह सात सौ दिन की मीडियम रेंज है और सत्रह तीन सौ पच्चीस से लेकर सत्रह सात सौ पचास दिन की बड़ी रेंज के तौर पर लेकर चले। बैंक nifty सैंतीस हज़ार, सैंतीस हज़ार चार सौ, सैंतीस हज़ार के आसपास खुलने चाहिए। हो सकता है छत्तीस नौ सौ पचास, सैंतीस हज़ार पर खुले। छत्तीस आठ सौ पचास यहाँ तक आने चाहिए।
हम्म।
सैंतीस छः सौ पचहत्तर ऊपर की रेंज और छत्तीस छः सौ पचहत्तर, सैंतीस सात सौ पचहत्तर ये आपकी बड़ी रेंज के तौर पर। जी।
ठीक है सर, तो ये है आपके लिए सारी बड़ी रेंजेस आज की जहां पर आपको रखनी है नज़र। पोजीशनिंग की भी बात कर लें सर, किस तरह से देखना है और ट्रेडिंग रेंज भी क्या निकल कर आएगी?
एफ I की लॉन्ग पोजीशन उनचास परसेंट से सत्तावन परसेंट घटकर आई है, लेकिन उसको डे टू डे बेसिस पर ना देखें, सीरीज की शुरुआत है, सीरीज टू सीरीज देखेंगे तो आपको एफ I की लॉन्ग पोजीशन घटी हुई दिखेगी, तो इसलिए कंफर्टेबल है, कोई दिक्कत नहीं।
घटी हुई दिखेगी,
Put call ratio oversold level पर सीरीज की शुरुआत पे एक का put call ratio one point zero four hundred percent oversold है, लोअर लेवल से <coughs> रिकवरी आएगी।
रिकवरी भी आएगी।
अब आज ही आ जाए बहुत अच्छी बात है, आज ना आए सोमवार को आए तब भी कोई हर्ज नहीं, क्योंकि सीरीज की शुरुआत वाला है, एक्सपायरी का दिन नहीं है।
जी।
दोनों में फर्क समझिए।
जी।
एक्सपायरी का दिन हो तो आपको रिकवरी उसी दिन मिलती है, या एक्सपायरी का एक दिन पहले हो तो सिचुएशन अलग होती है। ये सीरीज की शुरुआत है, तो सीरीज की शुरुआत में ज़रूरी नहीं कि रिकवरी आज के आज मिले, वो रिकवरी कल भी हो सकती है, आई मीन सोमवार को भी।
जी।
सो आपको खाली ये ध्यान रखना है कि रिकवरी के संकेत कब और कैसे आते हैं। सो लोअर लेवल पर आपको खरीदारी के मौके ढूंढने हैं आज और सोमवार के बीच में।
ठीक है सर,
और विक्स दो परसेंट घटा है, ठीक है, कोई खास बात नहीं।
ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आते हैं पोजीशंस पर। एग्जिस्टिंग लॉन्ग वाले होंगे तो आज क्या करें?
दीप, एक्चुअली थोड़ा स्टॉप लॉस देने में दिक्कत आ रही है।
जी।
दिक्कत ये है कि अगर मैं आपको छोटा स्टॉप लॉस दूं जो एक्चुअल है तो वो खुलते आपका ट्रिगर हो रहा है, ठीक है।
बिल्कुल।
लंबा दूं तो अब वो है कि क्या है क्या नहीं अब समझ नहीं आता। तो हाँ, इंट्राडे सत्रह पाँच सौ अगर किसकी पुरानी पोजीशन है तो, और अगर आपको वाकई में रिस्क लेने की ताकत है <coughs> तो क्लोजिंग बेसिस पे सत्रह चार सौ वाला रखिए, और नीचे रख सक-, रख सकते हैं तो सत्रह दो सौ पचहत्तर होता है।
लॉस बढ़ जाएगा। हम्म।
तो हाँ, अब वो आपकी श्रद्धा पर है कि आप कितना रख सकते हैं।
बहुत लंबा हो जाता है।
तो सत्रह तीन सौ पच्चीस, सो सिंपल चीज़ एक ही है, सत्रह तीन सौ पच्चीस, सत्रह चार सौ जो पहली लाइन लिखी है उसी पर फोकस करिए, वो सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए स्टॉप लॉस के लिहाज से।
हम्म।
बैंक nifty इंट्राडे सैंतीस हज़ार, क्लोजिंग छत्तीस आठ सौ पचास, इसके नीचे बंद होते हैं तो ही आपको अब और ज़्यादा डरना है, <laughs> लेकिन वहाँ से अभी आप हैं करीबन छः सौ पॉइंट ऊपर है।
है, दूर है। हम्म।
शॉर्ट पोजीशन है तो आज आपके लिए छप्पर फाड़ के अनएक्सपेक्टेड <laughs> गेंस आ रहे हैं जो सोचा नहीं होगा।
हम्म।
सत्रह सात सौ पचास ये आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए लॉन्ग साइड, शॉर्ट साइड पर, इंटरडे और क्लोजिंग दोनों ही। सैंतीस आठ सौ आपका इंटरडे और क्लोजिंग पर स्टॉप लॉस बनेगा।
ठीक है सर, तो ये है आपके सारी मौजूदा पोजीशंस पर राय। नई पोजीशन सर?
शॉर्ट करें nifty सत्रह सात सौ पचास के स्टॉप लॉस के साथ, नीचे के टारगेट पाँच सौ चार सौ चालीस यहाँ पर शायद खुलेंगे, चार सौ तीन सौ पचास दो और टारगेट, बहुत हो गया तो दो सौ पचहत्तर जो मैंने दिया नहीं, तीन सौ दो सौ पचहत्तर के रेंज में बनता है कहीं कहीं, उतना काफ़ी है।
हम्म। हम्म।
खरीदने की राय है तीन सौ पच्चीस चार सौ की रेंज में खरीदिए, दो सौ पचहत्तर का स्टॉप लॉस रखिए, चांस ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है।
हम्म।
आ, पाँच सौ, पाँच सौ पचास, छः सौ, छः सौ पच्चीस। डर लगे ऑप्शंस खरीदिए, ज़्यादा बढ़िया है, ताकि आपको आज का आज प्रॉफिट ना बने तो सोम मंगल तक आप इंतज़ार कर पाएँ।
जी।
और ऑप्शंस भी इस तरीके से खरीदिए, थोड़ा अभी थोड़ा नीचे और आए डेढ़ सौ पॉइंट तो ऑप्शन और खरीद पाए, इस तरीके से आप खरीदिए, लेकिन खरीदारी की रेंज में आप आ रहे हैं ये ध्यान में रखें। बैंक nifty शॉर्ट करना है आपको, सैंतीस हज़ार पाँच सौ पचास का छोटा स्टॉप लॉस रखवा है, सैंतीस एक सौ पचास, सैंतीस हज़ार पचहत्तर इसके आसपास खुलने चाहिए। इसके बाद छत्तीस नौ सौ पचास, छत्तीस आठ सौ पचास ये मीडियम टारगेट है, और छत्तीस छः सौ पचहत्तर, छत्तीस पाँच सौ पचास पैनिक में आ सकते हैं, वहाँ पर हंड्रेड परसेंट खरीदारी है।
क्लियर है सर, चलिए।
ठीक है, और खरीदना है छत्तीस छः सौ पचहत्तर, छत्तीस आठ सौ पचास की रेंज में। छत्तीस आठ सौ पचास के नीचे से देखना है कि कितना प्रेशर है ग्लोबल का। अब जैसे जैसे आपको ग्लोबल दो सौ नीचे दिख रहा है, ठीक है।
हम्म
और एक तो ये दीप समझ में नहीं आता है ये लोग कैसे परफेक्ट टाइमिंग करते हैं चीन और हांगकांग वाले।
हाँ, बंद हो जाते हैं।
हाँ, आज एकदम सही टाइम पे बंद हुए हैं।
और हांगकांग तो आज बंद है, चाइना सात October तक बंद है।
हाँ, मतलब मेरे को समझ में आता है कि ये कैसे इतने सुपर पावर, इतनी छुट्टियां मनाने के बाद भी सुपर पावर बन गए चाइना वाले।
साल में दो बार एक एक हफ्ते की छुट्टी,
हम तो दिवाली के दिन तक छुट्टी नहीं मनाते हैं, न्यू ईयर तक छुट्टी नहीं मनाते हैं, फिर भी हमारी हालत तो वो चाइना इतने मार्केट बंद रहते हैं इनके,
इतने मार्केट बंद रहते हैं इनके, सबसे ज्यादा चाइना के ही रहते हैं,
गजब ही है। और ऐसे टाइम पे छुट्टी देखो आराम से, आज परफेक्ट दिन छुट्टी रखी है इन्होंने, देख लीजिए।
कोई टेंशन नहीं।
ठीक है, तो खरीदना है छः सौ पचहत्तर, आठ सौ पचास, छत्तीस छः सौ पचहत्तर, छत्तीस आठ सौ पचास की रेंज में बैंक nifty. छत्तीस पाँच सौ का स्टॉप लॉस होगा, छत्तीस हज़ार नौ सौ पचास, सैंतीस हज़ार पचहत्तर छोटे टारगेट, सैंतीस एक सौ पचास, सैंतीस दो सौ पचास मीडियम टारगेट, सैंतीस तीन सौ पच्चीस, सैंतीस चार सौ फाइनल टारगेट।
क्लियर है सर। ये है सारे लेवल, सारे पोजीशंस की राय आपके लिए। अच्छी बात यह है सीरीज की शुरुआत है तो कोई भी स्टॉक बैन में नहीं है। suntv एक आखिरी स्टॉक जो कल बैन में था वो भी बाहर आ गया है। आ, डेटा समझ लें सर, क्योंकि चलिए परसों तो समझ में आता है कि वो बड़ी दो बड़ी ब्लॉक डील्स हुई थी, बड़े फंड्स बेच रहे थे, एफआईएस बेच रहे थे, पर कल इतना बड़ा सेल फिगर आया कैश में सर।
एक्सपायरी के एडजस्टमेंट भी है दीप, हाँ, मतलब थोड़ी बहुत वो कैश और फ्यूचर्स के एडजस्टमेंट है, हालांकि आंकड़े तो बड़े ही हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है।
अच्छा।
बाईस सौ का कैश में बेचा है, चौबीस सौ करोड़ का आपने इंडेक्स फ्यूचर्स बेचा है, बाईस सौ तेईस सौ करोड़ के फिर स्टॉक फ्यूचर्स बेचे हैं। तो आंकड़े तो आप देखेंगे तो करीबन करीबन सात हज़ार करोड़ की डायरेक्शनल बिकवाली के है एफ I की तरफ से, जो खराब ही है।
जी।
बट ठीक है, बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जो करना था कर लिया, सीरीज़ खत्म हो गई, अब आज के आज देखेंगे। वो बीती ताई बिसार दे, जो हो गया उसको भूल जाओ, आगे बढ़ो। तो ये तो पुराने डेटा है। नेचुरली आज अगर nifty 300 पॉइंट गिर भी जाए, बैंक nifty 600 पॉइंट 700 पॉइंट गिर भी जाए, तब भी ये आंकड़े तो नहीं दिखेंगे, ये तो हम भी जानते हैं।
करेक्ट,
इसका मतलब क्लियर है जो एक्सपायरी का एडजस्टमेंट था, और आगे बढ़ो।
हो गया
अब आइए वायदा कारोबार के डेटा में पुटकॉल रेशियो हम डिस्कस कर ही चुके हैं, करेक्ट।
जी। हम्म, कोई इंपॉर्टेंट लेवल्स?
इंपॉर्टेंट है तो सत्रह सात सौ ही है <laughs> जिसके बहुत नीचे खुलने की तैयारी है, और डेटा कम है सीरीज की शुरुआत में, तो ज़्यादा डेटा है नहीं, डिस्कस करने की जरूरत भी नहीं।
बिल्कुल। चलिए ठीक है, तो देखते हैं थोड़ा ग्लोबल मार्केट्स के बाद एडजस्टमेंट के बाद कैसी रहेगी भारतीय बाजारों की चाल। इंडेक्स पर तो मूवमेंट होने वाला है, स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन भी रहेगा। आईपीओ की बात करें उससे पहले अनिल जी की तरफ से आज का स्टॉक ऑफ द डे.
जी सर।
एक कैश का स्टॉक खरीदने की राय दीप, और वो है रेन इंडस्ट्रीज।
हम्म।
जो सितंबर के महीने में दुनिया भर में, स्पेशली यूरोप में और चाइना में सीपीसी वो कैल्साइन कॉक जो बना, पेट कॉक जो बनाती है ये कंपनी, जिसमें ये लीडर है, नंबर टू है, इसके दाम तैंतीस परसेंट बढ़े हैं।
हाँ। जी। हम्म। वाह।
ज़बरदस्त मतलब तेज़ी होती दिख रही है और <coughs> उसका फ़ायदा सीधा सीधा यहाँ भी मिलेगा। कंपनी के पास सीमेंट प्लांट भी है चार एम टी का, तो वो सीमेंट में भी अच्छा खासा ही है।
हम्म।
बट मुझे लगता है कि जो सीपीसी के दाम बढ़े हैं वो, और वैसे भी आप देखिए कोयले के दाम तेज़ी से बढ़ ही रहे हैं, तो हर तरीके से ये जो प्रोडक्ट्स के दाम बढ़ रहे हैं इनकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस में आना बाकी है।
हम्म।
इसलिए आज तो मुझे लगता है कि अगर बाज़ार की कमज़ोरी में आप कुछ अच्छे स्टॉक ढूंढ रहे हैं जहाँ पर आपको निवेश करना है, तो आज और सोमवार में अगले दो दिनों में स्टॉप लॉस मैंने छोटा दिया है दो सौ पैंतीस का, वो सिर्फ ट्रेडर्स के लिए है। लेकिन अगर इन्वेस्टर के तौर पर आपको आज और सोमवार दो दिनों में मौके ढूंढने हैं, अगर स्टॉक आपको नीचे के लेवल पर मिलता है तो बहुत बढ़िया है। दो सौ पचास, दो सौ साठ, दो सौ पैंसठ छोटे टारगेट है और इवेंचुअली अगर बाजार में रिकवरी आई और कमोडिटीज़ में तेज़ी रही तो ये स्टॉक तीन सौ तक जाने की भी ताकत रखता है। ये भी एक ऐसा स्टॉक है जो हम कई बार सिप में डालना चाहते थे, लेकिन समहाउ कुछ न कुछ कारण से रह गया, हो नहीं पाया।
हम्म।
लेकिन हाँ, अच्छी कंपनी है, प्रॉफिटेबिलिटी दमदार आएगी।
हम्म। जी।
कोक के दाम पैंतीस परसेंट जो बढ़े हैं पिछले एक महीने में, वो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस देंगे। तो मेरे ख्याल से ये एक स्टॉक है जो अक्यूमुलेट करना चाहिए।
चलिए सर, तो नज़र है रेन इंडस्ट्रीज है आज का स्टॉक ऑफ द डे. ढाई सौ, दो सौ साठ, दो सौ पैंसठ ये ट्रेडिंग टारगेट्स हैं और अगर आप पोजिशनली लें थोड़े समय में तीन सौ तक लेवल्स आपको आते हुए दिख सकते हैं। पर आज लिस्टिंग भी है सर और इतिहास में सबसे ज़्यादा सब्सक्राइब हुई कंपनी parasdefence, तीन सौ तीन, तीन सौ चार गुना इशू सब्सक्राइब हुआ था। कैसी होगी लिस्टिंग इसकी?
दमदार होनी ही चाहिए और इसलिए बड़े लिस्टिंग एंड और लॉन्ग टर्म के लिए दोनों के लिए लगाने की राय थी, पैसा लगाने की। मेरा ये समझना दीप, जो लिस्टिंग होगी चार सौ, चार सौ पचास रुपये की रेंज में कहीं होनी चाहिए।
जी।
आ, अगर और सरप्राइज कर ले पॉजिटिव साइड पर तो कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि छोटी साइज़ का आईपीओ है और नाम में ही इतना इंटरेस्ट है कि डिफेंस और स्पेस टेक्नोलॉजी, अब इससे ज़्यादा और क्या चाहिए आपको नाम में, करेक्ट।
हम्म। हम्म। करेक्ट। हम्म।
तो मतलब और ऊपर से आपके पास वो ट्रैक रिकॉर्ड है शानदार दमदार लिस्टिंग का, एम टी ए आर का, जो इस स्पेस के नो डाउट दोनों कंपेरेबल नहीं है, लेकिन स्पेस तो डिफेंस की जो है, सो मेरे ख्याल से दमदार लिस्टिंग है।
हम्म। जी।
लिस्टिंग के बाद भी और इसमें तेज़ी हो सकती है। एक ही इशू है और वो ये कि छोटी साइज़ का इशू है और ये शुरुआती दस दिनों में ट्रेड टू ट्रेड रहेगा स्टॉक, तो जिन लोगों को आईपीओ में अलॉटमेंट लगे वही बेच सकते हैं, करेक्ट, डिलीवरी बेस्ड ट्रेड होगा।
हम्म। वही बेच सकता है। हम्म।
तो अब कौन बेचना चाहता है चार सौ साढ़े चार सौ की रेंज में, वो इंटरेस्टिंग है।
ये अच्छा सवाल है।
सो छोटी साइज़ का इशू है, अलॉटमेंट किसी को खास मिले नहीं, हाईएस्ट एवर भरा है। सो मेरा ये समझना है कि ये लिस्टिंग के बाद कमाल कर सकता है, ऐसा मेरा मानना है।
Just because of supply issue कि सप्लाई नहीं आएगी।
जी।
अगर किसी को मतलब 25 करोड़ का स्टॉक खरीदना हो, मिलेगा कहाँ से?
करेक्ट।
सो, और रिटेल में क्या होता है कि जब इतना इशू बढ़ता है एक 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 लोट मतलब हज़ारों में से एक आध को एक लोट मिलता है और ऊपर से अगर ये डबल से ज़्यादा लिस्ट हो जाए तो फिर किसी को बेचना नहीं है।
जी। हम्म।
सो, मेरा ये समझना है कि लिस्टिंग पर सप्लाई नहीं आएगी और अगर थोड़ी भी खरीदारी कहीं फंड्स की तरफ से आ गई तो स्टॉक कमाल कर जाएगा।
हम्म। हम्म।
सो, इसको बेचना नहीं है। वैसे मुझसे पूछेंगे तो बेचिए मत, फिर भी हमारे लिए एक डिसिप्लिन और सेफ्टी वाली बात होती ही है जो हमें ध्यान में रखनी ही चाहिए।
बिल्कुल।
वो आप रख लीजिए, तीन सौ पचास का स्टॉप लॉस पहले रख लें। समझो चार सौ पचास हो गया स्टॉक तो स्टॉप लॉस को चार सौ ले आए, जो प्राइस हाई बना दे उसके पचास रुपये नीचे पे स्टॉप लॉस आ जाए, तो ट्रेल करते चले ताकि आपका मुनाफा प्रोटेक्ट रहे।
ठीक है। हाई से पचास रुपए,
हाई से पचास रुपये नीचे का स्टॉप लॉस, ये फॉर्मूला दस परसेंट नीचे का, तब भी आप एक सौ पचहत्तर वाला अगर आपका चार सौ, चार सौ पचास हो जाता तो डबल से ज़्यादा तो हो ही रहा है।
सिंपल है सर। हम्म। डबल से ज़्यादा है सर। हाँ।
सो मेरा ये समझना है अच्छा मुनाफा बनेगा, आप आराम से होल्ड करें।
हम्म। बिल्कुल, तो अच्छा मुनाफा बनने वाला है, दमदार लिस्टिंग होगी और लिस्टिंग के बाद कैसी चाल रहती है उस पर भी है हमारी नज़र। parasdefence ये है एक काउंटर आपके लिए। आदित्य बिरला सन लाइफ, इसका भी आईपीओ आज बंद होने वाला है, जैसा अनिल जी ने कहा है, लंबी नौकरी के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए वो
वो लॉन्ग टर्म के लिए है, शॉर्ट टर्म में तुरंत मतलब आपको फायरवर्क्स दिखे कि लिस्टिंग पे बीस पच्चीस परसेंट बन जाए वैसा तो लगता नहीं है, लेकर रखना होगा आपको। साल भर में बीस पच्चीस परसेंट बनाना में इंटरेस्ट है तो ठीक है।
तो ठीक है, क्लियर है सर। तो चलिए आईपीओ मार्केट का action, stock specific action series की शुरुआत थोड़ी देर में एक्सपर्ट से लेंगे उनकी दमदार पिक ऑफ द सीरीज, पर उससे पहले जान लेते हैं आज के खबरों वाले शेयर और साथ ही ब्रोकरेज एक्शन भी। वरुण, देवांशी, मानसी और साथ ही आशीष है हमारे साथ तैयार। मॉर्निंग वरुण, बताएं कौन से हैं आज के ट्रिगर्स और खबरें।
ओके, ट्रिगर्स में तो सबसे पहले वो आठ स्टॉक्स जो कि आज से एफएनओ के हिस्सा बन जाएंगे, वहां पे आपको नजर रखनी है, जिसमें Abbott, CG consumer, Dalmia Bharat, Delta Corp, JK cement, ये सभी काउंटर्स है, तो यहाँ पे आपको खास नजर रखनी है, देखना किस तरह का एक्शन देखने मिलता है। सितंबर ऑटो के बिक्री के नंबर जो है वो आज से आना शुरू हो जाएंगे, तो ऑटो और ऑटो एंसिलरी काउंटर्स पे आपकी खास नजर होनी चाहिए। साथ ही साथ टाटा मोटर्स पे तो खास नजर रखिएगा, क्योंकि गाड़ियों की जो बढ़ी हुई कीमत है वो आज से लागू हो जाएंगी, यानी कि टाटा की गाड़ियां हो गई है महंगी। इसके अलावा कर्नाटका में आज से सिनेमा घर जो है वो पूरी क्षमता के साथ खुलने वाले हैं, तो अगर आप वहां रहते हैं तो आप जाके सिनेमा घर में पिक्चर्स देख सकते हैं। और सबसे आखिरी में आदित्य बिरला सन लाइफ एएमसी जो आईपीओ के आप लोग बात कर रहे थे, सेकेंड डे तक 1.08 टाइम्स भरा है, आज आखिरी दिन है, लेकिन रिटेल का सब्सक्रिप्शन अच्छा रहा है, करीब 2 टाइम्स जो है रिटेल का सब्सक्रिप्शन रहा है।
बिल्कुल, तो ये है आपके लिए कुछ बढ़िया ट्रिगर्स और साथ ही कुछ खबरें भी। आइए देवांशी से भी जाने कुछ और खबरें। मॉर्निंग देवांशी, बताएं।
गुड मॉर्निंग दीपांशु। आज सबसे पहले आपको गैस की कीमतों पर नजर रखना है। नेचुरल गैस हमने आपको कल ही बता दिया था और ये Zee Business की खबर पर मुहर लगती हुई दिख रही है कि आज से जो गैस की कीमतें हैं वो बढ़ती हुई दिखी हैं और ये ओवरऑल October से लेकर मार्च तक घरेलू नेचुरल गैस की कीमतें तय हो चुकी हैं और जो गैस की कीमतें हैं वो 62 परसेंट तक बढ़ी हैं, 2.9 MMBTU पर पहुँच चुकी हैं जो कि पहले 1.79 थी। इसके साथ ही नेचुरल गैस की कीमतों में बढ़ोतरी से जो सीएनजी के दाम है वो भी बढ़ते हुए दिखेंगे। तो ONGC, GAIL, IGL, MGL, gujratgas, fertiliser stocks, साथ ही जो सिरामिक्स वाले कंपनीज हैं इन सब पर आपको नजर रख के चलना है। इन सब में जो प्राइजेस है इसका इम्पैक्ट आपको देखने मिल सकता है। इसके साथ ही marutisuzuki इस बार फिर से एक बार सेमीकंडक्टर के जो इश्यूज होते हुए दिख रहे हैं सप्लाई के, इसका इम्पैक्ट आता हुआ दिख रहा है हरियाणा और साथ ही जो गुजरात का प्लांट है वहां पे उत्पादन पर असर पड़ेगा और कंपनी का कहना है कि इस बार भी 40% तक का प्रोडक्शन कट करेगी, यानी कि सामान्य जो प्रोडक्शन था उससे केवल 60% तक का जो प्रोडक्शन है वो October महीने में भी होता हुआ दिखेगा। फिलिप कार्बन ब्लैक, इसका कल शाम को क्यूआईपी खुला है, बोर्ड ने मंजूरी दी है। जो फ्लोर प्राइस तय की गई है वो करीब 256 रुपीस प्रति शेयर पर तय की गई है, जो कि कल के क्लोजिंग भाव से करीब 4% का डिस्काउंट है। साथ ही मैनेजमेंट ने यह भी कहा है कि अतिरिक्त 5% का और डिस्काउंट जो फ्लोर प्राइस तय की है उस पर अतिरिक्त 5% का और डिस्काउंट हो सकता है। जी एंटरटेनमेंट, इस पर आपको फोकस करना है। कल जो खबरें आती हुई दिखी थी कि एनसीएलटी में इन्वेस्को ने याचिका दायर की है जी एंटरटेनमेंट पर, इस पर जी एंटरटेनमेंट के मैनेजमेंट ने जवाब दिया है। इनका कहना है कि नियमों के मुताबिक तय जो समय सीमा है इस पर बोर्ड की बैठक होती हुई दिखेगी। साथ ही इनका यह भी कहना है कि निवेशकों के हित में और साथ ही जो कानून है उनके मुताबिक जो कदम है वो कंपनी लगातार उठाती आई है और अब भी आगे जाके वैसे ही कदम उठाती आएगी। तो ये फिलहाल क्लैरिफिकेशन और जो जवाब है वो जी एंटरटेनमेंट की तरफ से आता हुआ दिखा था।
ओके, तो ये है आपके लिए कुछ खबरें आज की। मानसी गुड मॉर्निंग, बताएं आपके पास कौन सी खबरें हैं आज?
गुड मॉर्निंग दीपांशु। जी आर इंफ्रा, इंफ्रा पर फोकस रखना होगा। लुधियाना रूपनगर नगर नेशनल हाईवे के लिए नौ सौ इक्यावन करोड़ का ऑर्डर कंपनी को मिला है। हैम के माध्यम से पूरा होगा ये प्रोजेक्ट, करीब सात सौ तीस दिनों में प्रोजेक्ट को पूरा किया जाएगा। इसके अलावा वेल्सपन कॉर्प सऊदी अरब के कैपिटल मार्केट रेगुलेटर ने एपिक यानी कि East Pipe Integrated Company for Industries के आईपीओ को मंजूरी दे दी है। आ, वेल्सपन कॉर्प की जॉइंट वेंचर कंपनी एपिक में फिफ्टी पॉइंट जीरो वन परसेंट हिस्सेदारी है। लिस्टिंग के बाद कंपनी की हिस्सेदारी पैंतीस प्रतिशत रह जाएगी और लिस्टिंग के बाद भी वेल्सपन कॉर्प, आ, कंपनी का सबसे बड़ा शेयर होल्डर बना रहेगा। आ, डीएलएफ और दिल्ली बेस्ड रियल एस्टेट स्टॉक्स पर नजर रखनी होगी क्योंकि दिल्ली सरकार ने सर्कल रेट्स में बीस प्रतिशत की कटौती इकतीस दिसंबर तक बढ़ाई है। इस साल फरवरी में कटौती की गई थी और कल, कल ये कटौती खत्म हो रही थी, लेकिन अब ये, अ, डेट्स जो हैं इसे बढ़ा दिया गया और रियल एस्टेट सेक्टर को सहारा देने के लिए ये कदम उठाया जा रहा है। एनबीसीसी नेशनल हेल्थ मिशन के तहत कंपनी को करीब छियानवे करोड़ का ऑर्डर मिला है दवाओं के वेयर हाउस के लिए, जिसके चलते फोकस में रहेगा। बल्क डील्स हैं यहाँ पर, अ, insider trades Bajaj holding and investment पर प्रमोटर ने चवालीस हजार चार सौ चौबीस, अ, शेयर्स की खरीदारी 28 और 29 सितंबर के बीच की है। वहीं ब्रिगेड एंटरप्राइजेज में प्रमोटर ने सत्रह शेयर्स की बिकवाली की है उनतीस सितंबर के दिन।
ओके, तो ये है तमाम खबरों वाले शेयर जिन पर रखिए आप फोकस। फोकस रखिए फॉरेन ब्रोकरेजेस के एक्शन पर। तैयार है आशीष एफआईआर के साथ। आशीष बताइए आज की रिपोर्ट्स।
सिर्फ दो रिपोर्ट से आई अनिल जी। सबसे पहले आप देखिए गोल्ड फाइनेंसिंग कंपनीज पर नजर रखिएगा, क्योंकि सीएलएसए की तरफ से रिपोर्ट आई है और दो जो दिग्गज कंपनीज है यहाँ पर कवरेज की शुरुआत की है। मुथूट फाइनेंस पर देखिए तो कवरेज की शुरुआत की खरीदारी किराए के साथ उन्नीस सौ रुपये का जो है लक्ष्य दिया है, चौदह सौ पचास जो है क्लोजिंग है। और मणप्पुरम फाइनेंस पर भी अगर आप देखें तो कवरेज की शुरुआत की दो सौ चालीस के लक्ष्य के लिए, और ये मान रहे कि इनका जो कारोबार है काफ़ी बढ़िया है। सबसे पहली बात क्योंकि सिक्योर्ड लोन्स होते हैं, इसके लिए जो असेट क्वालिटी रिस्क है वो बहुत कम है। आगे जाकर के ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स इन्हें शानदार नजर आ रहे हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी का अब तक का ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे तो अच्छा, और ये मान रहे कि वैल्यूएशंस भी अगर आप देखें तो मौजूदा भाव पर कंफर्टेबल है। मान रहे कि हल्की सी थोड़ी बहुत गिरावट यहाँ पर आपको देखने को मिल सकती है आरओई कंप्रेशन शॉर्ट टर्म में, लेकिन आगे जाकर इन कंपनीज को फायदा होगा। इसके चलते इन्होंने कवरेज की शुरुआत की है खरीदारी किराए के साथ। आखिरी रिपोर्ट है जोमैटो पर और काफ़ी बढ़िया रिपोर्ट आती हुई दिखी है मैक्वारी की तरफ से, जहां पर आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है। एक सौ तिरासी रुपये पर लक्ष्य दिया है, लेकिन ये मान रहे कि स्टॉक के अंदर क्षमता है। बुल केस में अगर आप देखें तो स्टॉक जो दो सौ साठ रुपये तक जा सकता है और बेयर केस का जो लक्ष्य है वो करीब पचानवे रुपये का दे रहा है और कह रहे हैं कि ड्यूओपॉली कारोबार है और आगे जाकर ग्रोथ काफ़ी बढ़िया देखने को मिल सकती है। खासतौर पर अगर आप देखें तो हाइपर लोकल जो डिलीवरी सर्विसेज है यहाँ पर कंपनी जो है अच्छा मुनाफा कर सकती है और आगे जाकर यानी एफ वाई ट्वेंटी सिक्स तक अगर आप देखें तो इस पूरे कारोबार में चालीस परसेंट सी ए जी आर की ग्रोथ का ये अनुमान लगा रहे हैं। तो यहाँ पर भी प्रोस्पेक्ट्स अगर आप देखें तो मैक्वारी को शानदार नजर आ रहे हैं, जिसके चलते जो बुल केस का टारगेट दिया इन्होंने करीब दो सौ साठ रुपए का दिया है।
इसको समझना कैसे फिर? <clears throat> कौन सा टारगेट माने, 260 वाला माने, पचानवे वाला माने <laughs> या एक सौ तिरासी वाला माने?
सर दो सौ साठ वाला मान लीजिए।
तो एक काम करते हैं फिर, buy Zomato at 136, stop loss 95, first target 183, second target 260। ठीक है, है ना?
बढ़िया है।
परफेक्ट सर।
बढ़िया है।
<laughs> ये तरीका ठीक है। चलिए, तो ये है आपके लिए सारी की सारी रिपोर्ट्स और इन रिपोर्ट्स पर आइए आगे एक्शन देखेंगे। उससे पहले हमारे सारे एक्सपर्ट्स तैयार है। आज है पिक ऑफ द सीरीज का, नई सीरीज की शुरुआत है भाई, October सीरीज पहला दिन। पूरी सीरीज के लिए जानते हैं शेयर हमारे एक्सपर्ट से। सुप्रभात सैलानी साहब, करिए शुरुआत, बताएं सर इस सीरीज के लिए आपका पसंदीदा शेयर।
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। पिछले सीरीज का सुपरहिट स्टॉक जो डेब्यूटेंट था उस सीरीज का, इंडियन एनर्जी एक्सचेंज, जो 26-27 टका का रिटर्न दे चुका है एक सीरीज में, वैसा ही आज भी डेब्यूटेंट लेके आया हूं। पर ये स्टॉक जो है वो री रेटिंग का कैंडिडेट है और ये है डालमिया भारत। डालमिया भारत पे खरीदारी की राय है। री रेटिंग हो सकता है 2031, 2031 तक इनकी जो कैपेसिटी बनने की बात है वो 110 से 130 मिलियन टन्स, अभी 2024 तक तो 48 मिलियन टन्स की कैपेसिटी बढ़ाने की बात है। स्टेबल रियलाइजेशन से वॉल्यूम ग्रोथ दमदार और वॉल्यूम जो, क्योंकि सीमेंट में वॉल्यूम्स देखा जाता है, 11% का वॉल्यूम ग्रोथ एक्सपेक्ट कर सकते हैं आने वाले दो सालों के लिए। डालमिया भारत निवेश के दृष्टिकोण से 2510, ये सीरीज का भी सुपर हिट शेयर रह सकता है डालमिया भारत।
डिजिट सेम है, 2105 खरीदारी की राय, 2510 टारगेट। वही डिजिट्स हैं जिनको इधर उधर कर लीजिए, काम हो जाएगा आपका।
हम्म, थोड़ा बहुत।
ठीक है, ये है सिद्धार्थ जी की तरफ से उनका पसंदीदा शेयर और पिछली सीरीज का आई ई एक्स भी कमाल करता हुआ दिखा है। ये भी खिलाड़ी <clears throat> आज इसे शामिल हो रहा है वायदा कारोबार में बाकी और सात शेयरों के साथ।
छब्बीस परसेंट। हम्म।
बंसल जी गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका। बताएँ सर आपका पिक। अरे बंसल जी आज आप टी शर्ट में नहीं, फ्राइडे आज तो।
हम्म, हम्म।
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। देखिए अनिल जी, ऐसा नहीं है जब हम शो पे होते हैं तभी Zee Business देखते हैं, तो आप तो सुबह आठ बजे से शुरू हो जाते हैं, तो अनिल जी टीवी भी हमारा आठ बजे शुरू हो जाता है। तो टीवी अनिल जी ऑन था, ऑनेस्टली बोलूंगा मेरी वाइफ ने अनिल जी मुझे अलर्ट करा, अरे आप टी शर्ट पहने हुए हो और यहाँ पर ये जैकेट है, तो अनिल जी फिर फुर्ती से मैंने भी शर्ट और ये जैकेट पहन ली, मतलब कि सेम टू सेम। और वो पहनने के बाद इमीडिएटली अपने मित्र चार्ट कॉर्नर पार्टनर कुणाल जी को भी अलर्ट करा कि भैया मोदी जैकेट पहन के आना है।
कितने मतलबी आदमी है, पहले खुद का किया उसके बाद कुणाल जी को बोला। ऐसा नहीं कि साथ साथ में बोल दे कुणाल जी को पहले कि मैं भी तैयार हो रहा हूँ, आप भी पहले अपना काम करने के बाद चलिए। लेकिन कुणाल जी और आप दोनों स्मार्ट लग रहे हैं। बंसल जी थैंक यू। वैसे हमने हमारे पीछे एक स्पेशल पर्पज़ है, पर्पज़ ये है कि ग्यारह बजे हम एक विशेष शो करने जा रहे हैं आज, निवेश की गांधीगिरी।
हम्म।
कल गांधी जयंती है और चूँकि बाज़ार बंद होंगे तो हमने सोचा कि क्यों ना आज ही एक स्पेशल शो आपके लिए किया जाए। तो गांधी जी के आदर्शों से क्या आप सीख सकते हैं बाज़ार में निवेश करने के लिहाज से, <coughs> इस पर यह विशेष शो मिस मत कीजिएगा। चलिए बढ़िया, तो बताएं सर आपका पसंदीदा शेयर इस सीरीज के लिए। राकेश जी।
देखिए, देखिए अनिल जी, जिस तरीके से प्री वेडिंग सेलिब्रेशंस होती हैं तो मैं और कुणाल जी संडे को मिलने वाले हैं, तो मंडे को तो joint pick of the day आएगा ही आएगा। तो आज भी मेरा और कुणाल जी का joint pick of the series है और खरीदारी की राय है हमारी कैनफिन होम पर। कैनफिन होम को देखें तो कल जब मार्केट वीक हो रहा था तो भी वीक नहीं हो रहा था, और आज ग्लोबल मार्केट की वीकनेस में कैनफिन होम में खरीदारी की राय है। ये स्टॉक इसमें October सीरीज में आउट परफॉर्म करने का पोटेंशियल रखता है। तो over to Kunal ji for levels.
अनिल जी देखिए 2000 सबसे पहले तो अनिल जी गुड मॉर्निंग आपको, दीपांशु को। अनिल जी 2017 में कैनफिन होम ने 660 रुपए का हाई लगाया, उसके बाद कई सालों तक हम देख रहे हैं कि 660 पार नहीं हुआ, स्टॉक बहुत नीचे भी आया और इस सप्ताह जो भी सप्ताह समाप्त हुआ है हमने देखा है 660 के ऊपर एक डिसाइसिव ब्रेकआउट आता हुआ दिखा और जिस तरह का क्लोज आया है पिछले महीने, ये बात तय है कि ये स्टॉक जो है अब आउट परफॉर्म करेगा। तो हमारी खरीदारी की राय है, हम एक टारगेट दे रहे हैं आठ सौ रुपए का इस सीरीज के लिए, 800 के टारगेट के लिए कैनफिन होम में हमारी खरीदारी की राय है, 640 रुपए पर स्टॉप लॉस।
एफएनओ में है ना कैनफिन होम्स?
हाँ सर,
छः सौ चार। हाँ, आजकल सब पूछना पड़ता है, ये सब नए नए, हाँ ध्यान नहीं रहता है।
ध्यान नहीं रहता सर, आजकल मुश्किल
जी अनिल जी,
हाँ
रहता है ट्रैक करना पूरा।
एफ एंड ओ में है।
एफ एन ओ में है, 800 के टारगेट के लिए करें खरीद खरीदारी। <coughs> आइए सिमी जी भी हमारे साथ जुड़ चुकी है। सिमी जी गुड मॉर्निंग, बताएं आपकी pick of the series.
Very good morning Anil ji. अ, पहले तो शुक्रिया, अ, आप लोगों को और शुक्रिया कुणाल जी, राकेश जी को भी, क्योंकि कैनफिन होम्स मैंने कल क्लोजिंग सेशन में स्पेशल बिगुल बजा के स्पेशल कॉल दिया था, कैनफिन होम्स का कॉल आपको याद होना चाहिए, और वो मेरा फ्यूचर्स का ही कॉल था। और, अ, सबसे पहले और उसके बाद मैं शुक्रिया, अ, दिव्या को भी करूंगी, क्योंकि मैंने सुबह आज पिक ऑफ द डे में कैनफिन होम्स ही चूज किया था, तो दिव्या ने मुझे याद दिलाया कि मैडम आज कैनफिन आज, अ, मतलब पिक ऑफ द डे नहीं, पिक ऑफ द सीरीज आपको देना है। तो मैंने पिक ऑफ द सीरीज के लिए चूज किया है मारुति। इस, अ, मारुति को चूज करने का दूसरा कारण भी है, October के महीने में पूरा दिवाली का सीजन चलेगा और दिवाली में मुझे लगता है कि, अ, फोर व्हीलर, अ, ब-, मुझे लगता है कि फोर व्हीलर में मारुति बहुत अच्छा परफॉर्म करना चाहिए। और मारुति का चार्ट भी ऐसा अच्छा है, अ, कि यहाँ पे कोई भी टारगेट देना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं है। तो 7700 से 7800 का टारगेट है एक ही महीना में। तो मारुति को करंट लेवल पर खरीदारी करने का सलाह होगा, या छोटा-मोटा डीप भी मिलता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। 7050 का स्टॉप लॉस के साथ मारुति को पिक ऑफ द सीरीज के लिए खरीदा जाना चाहिए। 7700 से 7800 का मिनिमम टारगेट के लिए मैंने मारुति को पिक ऑफ द सीरीज के लिए चूज किया है।
के तो मारुति है आपके लिए पिक ऑफ द सीरीज, यहां पर करें खरीदारी। 7,700 7,800 तक के टारगेट आने के लिए तैयार October के महीने में तैयार है सुमित जी भी। गुड मॉर्निंग सुमित जी, बताएं आपकी pick of the series.
Good morning Anil ji, good morning Anil ji. Pick of the series में मेरे को लग रहा है कि अब October सीरीज के अंदर जो शुरुआत होगी आज से मेटल सेक्टर पे नजर रखना है, क्योंकि पिछले एक डेढ़ महीने में मेटल सेक्टर ने साइडवेज मूव दिखाया है और अब आज की जो गिरावट है उसमें मेटल सेक्टर में खरीदारी करनी चाहिए, जिसमें स्पेसिफिकली मेरा जो पिक है वो है सेल, स्टील अथॉरिटी। सेल के अंदर एक करेक्शन, एक गिरावट हमने पिछले कुछ हफ्तों में, इनफैक्ट मुझे बोलना चाहिए एक डेढ़ महीने में देखी है। स्टॉक नीचे में सौ से लेके 105 के आसपास का सपोर्ट जोन है, तो जब तक ये लेवल टूटेंगे नहीं तब तक पोजीशन होल्ड करना है। सेल के अंदर ऊपर में जैसे ही 120 का लेवल टूटेगा 120, तो उसके बाद मोमेंटम बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा और फिर ऊपर में एक अच्छा मूव सेल में देखने को मिल सकता है। तो खरीदारी करें सेल में, कोई भी डिप आता है 110, 108 रुपए तक तो लो लेवल्स पे खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। स्टॉक का जो नीचे में अच्छा सपोर्ट है वो 105 और 100 के आसपास है और 120 का लेवल टूटने के बाद सेल के अंदर ऊपर में जो मूव देखने को मिल सकता है वो 130 रुपए से लेकर 140 रुपए तक का देखने को मिल सकता है। खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा सेल में।
ओके, खरीदारी करें सेल में स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, ये है आपके लिए पसंदीदा शेयर इस सीरीज के लिए। और सचिन जी से भी जाने उनका पसंदीदा share. Sachin ji good morning, बताएं sir.
Good morning Anil ji, good morning Deepanshu. Anil ji, मुझे लग रहा है इस महीने के लिए ध्यान देना चाहिए ऑटो इस पर्टिकुलर सेक्टर में, जिस तरीके से इसने अपने आठ महीने का कंसोलिडेशन you know नज़र आ रहा है मैच्योरिंग स्टेजेस पे, मुझे लग रहा है काफ़ी जल्द इसमें एक अच्छी अच्छा मोमेंटम बनना चाहिए। लगभग इसके जो लाइफ टाइम हाइज है अराउंड 12,100 के आसपास, मुझे लग रहा है वो वहाँ तक ये एक पर्टिकुलर रैली एक्सटेंड हो सकती है। सो ज़रूर खरीदारी करनी चाहिए ऑटो इस पर्टिकुलर पॉकेट में। स्टॉक मैंने चुना है बजाज ऑटो को। अगर हम फरवरी से डेटा देखें तो काफ़ी क्लियरली यहाँ पर एक क्लासिकल ट्रायंगुलर फॉर्मेशन है जिसका बेस लगभग अराउंड 3700 के आसपास है। मंथली स्केल पे अगर हम देखें तो यहाँ पर एक बुलिश हरामी फॉर्मेशन हुआ है जो वापस रिकन्फर्म कर रहा है इस पर्टिकुलर बेस को। इसका अपर एंड लगभग अराउंड 4200 के आसपास है। तो मुझे लग रहा है जिस तरीके से ये ट्रेडिंग सेटअप है, अगर मार्केट्स में थोड़ी सी डिक्लाइन मिल जाती है तो 3750 से 3800 के आसपास खरीदारी करने की सलाह होगी। 3680 का आपको क्लोजिंग वीकली क्लोजिंग बेसिस पे स्टॉप लॉस लगाना है। पहला टारगेट होगा अराउंड 4080 का। एंड जिस तरीके से ये स्ट्रक्चर है इसका पैटर्न टारगेट लगभग अराउंड 4200 के आसपास का है। तो मुझे लग रहा है ऑटो में स्पेसिफिकली बजाज ऑटो से काफ़ी बड़ी आउट परफॉर्मेंस आ सकती है। जिस तरीके से रोल ओवर डेटा है लगभग 97% का रोल ओवर हुआ है, सो काफ़ी इन लाइन है जिस तरीके से इसने एक रिबाउंड दिया है अपने बेस से।
बिल्कुल, तो ऑटो शेयरों पर हमारे एक्सपर्ट से बुलिश मारुति कल हिमांशु जी ने भी दिया था खरीदारी करने की राय, और अभी सिमी जी कह रही हैं बजाज ऑटो आप कह ही रहे हैं, और कल टाटा मोटर्स पर भी खरीदारी की राय आती हुई दिखी थी कुणाल जी राकेश जी की तरफ से। आशु सर को भी पसंद है, कुछ बड़ा करने की तैयारी में, ये उनके शब्द थे। तो आइए, ढेर सारा एक्शन है इन सभी स्टॉक्स में, इन पर रहेगा फोकस। आइए अब जो खबरों वाले शेयर हैं उन पर फोकस किया जाए। सिद्धार्थ जी, गैस के दाम बढ़ने की खबर आई है, बासठ परसेंट दाम बढ़े हैं गैस के, कैसे देख रहे हैं? इनके दम पर कोई शेयर है जो आपके रडार पे खरीदारी या बिकवाली के लिहाज से, क्योंकि फर्टिलाइजर और सेरामिक्स बनाने वाली कंपनियां जो जिनके लिए गैस का इस्तेमाल होता है उनके लिए नेगेटिव भी है, तो कई सारी कंपनियों के लिए पॉजिटिव भी, बताएं सर।
बिल्कुल सर, और जिस हिसाब से पावर और जिस हिसाब से नेचुरल रिसोर्सेज की शॉर्टेज आ गई है, तो मुझे लगता है कि गैस का फायदा डायरेक्ट कोरिलेशन गैस की कंपनियों को होगा। और उसमें से पसंदीदा शेयर जो हमने शॉर्ट टर्म के लिए भी निकाला है वो है IGL, Indraprastha gas. Indraprastha gas मुझे लगता है कि पाइप नेचुरल गैस पीएनजी में है, ये भी अपने दाम बढ़ाएँगे, रियलाइजेशन बेहतर होंगे, तो मुझे लगता है कि आईजीएल पे ध्यान देना चाहिए। इनफैक्ट यही एक कैंडिडेट था जो मैं पहले कंटेम्पलेट आज सुबह कर रहा था कि इसको भी पिक ऑफ द सीरीज दूं, बट मुझे लगता है कि ये शॉर्ट टर्म में चल जाएगा, तो आईजीएल 580 के टारगेट के लिए जरूर ध्यान देना चाहिए शॉर्ट टर्म के लिए।
ओके, तो आईजीएल खरीदारी करने की राय है यहाँ पर आपके लिए। आईजीएल में कल खरीदारी करने की राय आती हुई भी दिखी थी हमारे एक्सपर्ट्स की तरफ से, स्टॉक में <clears throat> एक्शन बनता हुआ नजर भी आया था। कुछ और स्टॉक्स जहां पर एक्शन भरपूर रहेगा, वेल्सपन कॉर्प ये एक और स्टॉक है जहां पर जरा सचिन जी अपनी राय दीजिए। खबर ये आई कि सऊदी अरेबिया में जो इनकी सब्सिडरी कंपनी है ईपीआईसी, उसका आईपीओ लाने की तैयारी में फिलहाल इनके पास 50% स्टेक है, वहां पर घटकर 35% रह जाएगी। और कल थोड़ा बहुत एक्शन जो दिखा था इसी वजह से दिखा था, और क्लोजिंग वाले शो में श्रीकांत जी ने एक सौ उनचालीस पर रिकमेंड भी किया था, 148 का टारगेट कल ही आ गया, लेकिन अब भी लगता है इस खबर के दम पर चल सकता है। बताएं चार्ट सर।
डेफिनेटली पॉजिटिव है अनिल जी। जिस तरीके से पिछले तीन साल का फॉर्मेशन है, लगभग यहाँ पर एक क्लासिकल डायमंड फॉर्मेशन है मंथली चार्ट पे, जिसका बेस इसने वापस रिकन्फर्म किया है अराउंड 115 के आसपास। एंड जिस तरीके से कल के सत्र में एक मोमेंटम बना है, अपने 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को इसने अच्छी तरह काट दिया है, तो मुझे लग रहा है 130 के स्टॉप लॉस के साथ आपको यहाँ पर डिक्लाइन की पोजीशन जरूर बनानी चाहिए। जिस तरीके से ये स्ट्रक्चर है, मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा कि अराउंड 200-220 के आसपास के स्विंग्स बन जाए। तो डेफिनेटली जिस तरीके से ये पैटर्न है, पैटर्न के लिहाज से स्टॉप लॉस आपको लगाना है अराउंड 130 के आसपास एंड मिनिमम टारगेट हो सकता है अराउंड 200-220 के आसपास का।
200, 220, ये है आपके लिए वेल्सपन कॉर्प में बड़े टारगेट्स आते हुए दिख रहे हैं इन्वेस्टमेंट के लिए आज से। ओके, एक और स्टॉक है जो दिल्ली से करे प्यार, डीएलएफ से कैसे करे इनकार। तो बंसल जी डीएलएफ पे चार्ट देखिए, अच्छी खबर है जो पहले से थी और अच्छी थोड़े समय के लिए होगी, 3 महीने और। जो सर्कल रेट 20% घटाई थी दिल्ली में, उसे 3 महीने के लिए और बढ़ाया गया, यानी कि कम सर्कल रेट पर रजिस्ट्री हो पाएगी। तो एक तो ये कि जो ऑफिशियल प्राइस आप घरों की पे करते हैं वो आपको कम दिन कम पे भी आप कर सकते हैं। दूसरा, आपको नेचुरली 20% कम पर ड्यूटी लगेगी, स्टैम्प ड्यूटी भी, अगर आप वो उसका फ़ायदा उठाते हैं तो उससे रजिस्ट्रेशन थोड़े से बढ़ते हैं। डीएलएफ बताएं सर।
देखिए अनिल जी, डीएलएफ का टेक्निकल स्ट्रक्चर बढ़िया है और नीचे में 404, 403 एक अच्छा सपोर्ट है। टेक्निकली सपोर्ट के साथ बने रहना चाहिए और एक बार 422, 422 के लेवल्स ऊपर में टपेंगे तब यहाँ पर प्राइस वॉल्यूम एक्शन देखने को मिलेगा।
Okay, Phillips carbon black, Siddharth ji इस पर राय दीजिए। आज क्यूआईपी खुलने की तैयारी में चार परसेंट डिस्काउंट पर फ्लोर प्राइस तय हुई दो सौ पचपन रुपये पचासी पैसे पर, दो सौ सड़सठ पर बंद हुआ है। इसमें भी पाँच परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट और दिया जा सकता है, यानी कि करीबन करीबन समझ लो 240 के आसपास वाला। तो क्या 240 245 आए तो खरीदना चाहिए शेयर, क्या करें, आपकी राय बताइए जरा।
देखिए Anil ji, carbon black business का यूनिक बिजनेस है फिलिप्स कार्बन, और मैं मानता हूं कि टायर्स में इस्तेमाल, बहुत सारे प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल होता है। तो जिस हिसाब से टायर्स की मांग बढ़ रही है और दूसरे सब पदार्थ केमिकल्स की मांग बढ़ रही है, ये कंपनी बहुत, बहुत अच्छी है। हालांकि हमारी कोई कवरेज या टारगेट नहीं है, बट कंपनी बहुत बेहतरीन है, तो आपको क्यों पार्टिसिपेट करना चाहिए। बट ये सब कंपनियों एक साइक्लिकल बिजनेस है, कमोडिटी बिजनेस है, तो आपको थोड़ा समय ज्यादा देना पड़ेगा इसमें। तो मैं मानता हूं कि अच्छी कंपनी बने रहे या क्यूआईपी में अप्लाई करें, बट समय ज्यादा रखें।
ओके, थोड़ा समय लग सकता है लेकिन चिंता की बात नहीं, यहाँ पर आप बने रहेंगे तो बढ़िया है। और क्यूआईपी के बाद अगर नीचे आता है स्टॉक तो यहाँ पर आपके लिए खरीदारी करने की राय बनेगी ही। एक और स्टॉक है जहाँ पर फोकस करिए और वो है जी are infra. Ji are infra, जरा सचिन जी इसके चार्ट देखिए और बताइए। हाल ही की लिस्टिंग है, नौ सौ इक्यावन करोड़ का बड़ा ऑर्डर मिला है इन्हें नेशनल हाईवे बनाने के लिए, हैम प्रोजेक्ट के तौर पर यह पूरा किया जाएगा लगभग दो सालों में। जी are infra बताएं सर, अठारह सौ छियासठ।
अनिल जी ज़्यादा डेटा नहीं है तो इमीडिएट बेसिस पे इसने एक अच्छा कंसोलिडेशन दिया है और जिसकी रेजिस्टेंस लगभग अराउंड 1950 के आसपास है, तो मुझे लग रहा है मोमेंटम इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर ही होना चाहिए। हाल फिलहाल में ही उसने एक अच्छा जंप दिया था, 1500 1550 के आसपास एक कंसोलिडेशन था, वो ब्रेक करने के बाद काफ़ी बड़ी वर्टिकल मूव आई थी, तो मुझे लग रहा है वैसे ही कुछ वर्टिकल मूव अनलॉक होनी चाहिए। बट ट्रिगर के लिहाज से जो लेवल आपको ध्यान रखना है वो है अराउंड 1950 का। अगर ये ब्रेक हो जाता है तो 2200 तक के पैटर्न टारगेट जरूर आ सकते हैं। स्टॉप लॉस आपको लगाना चाहिए अराउंड 1855 का on on a daily closing basis, जब ये ब्रेकआउट कंफर्म हो जाता है।
सिद्धार्थ जी, नए ज़माने के स्टॉक आपको आजकल बड़े पसंद आ रहे हैं, जरा एक इस पे भी राय दीजिए। जोमेटो रिपोर्ट तगड़ी आई है मक्वायरी की, जिन्होंने कहा कि इसका टारगेट रखिए एक सौ तिरासी का, एक सौ छत्तीस पर स्टॉक है, दो सौ साठ बुल के सिनेरियो, बेयर के सिनेरियो में पचानवे रुपये। आप खरीदेंगे?
जी बिल्कुल अनिल जी, आपने सही फरमाया और सही याद रखा। इसी हफ्ते बुधवार को न्यू एज बिजनेस में मैं जोमेटो को लेके आया हूं और इसका टारगेट जो रखा है 170 का, तो जोमेटो पे खरीदारी जरूर रहेगी short term medium term perspective में। टेक्नो फंडा के हिसाब से भी बहुत बेहतरीन है जोमेटो, और ये नए एज का बिजनेस है, इसमें वैल्यूएशन नहीं ग्रोथ सिर्फ देखा जाता है, और इसका ग्रोथ 525 शहर है, तेईस कंट्रीज, डेढ़ लाख के करीब रेस्टोरेंट्स और चार लाख के ऊपर कस्टमर्स। तो मैं मानता हूं कि दमदार दमदार बिजनेस है। ग्रोथ देखे तो जोमेटो पे खरीदारी करनी चाहिए, 170 का टारगेट।
ओके, तो ये है आपके लिए जोमेटो में खरीदारी करने की राय। एक और आपका पसंदीदा शेयर है टाटा मोटर्स। कुणाल जी जरा इसके चार्ट्स देखिए। आज से गा, गाड़ियों के दाम बढ़े हुए रहेंगे टाटा मोटर्स के, और कॉस्ट वगैरह जो बढ़ी है उसके, उसको सेट ऑफ करने के लिए आज से दाम बढ़ा रहे हैं। बताएं सर, टाटा मोटर्स 333।
अनिल जी देखिए चार्ट बहुत अच्छा है। कल ही मैंने और राकेश जी ने स्टॉक की बात की थी, खरीदारी की राय दी है। अनिल जी बहुत जबरदस्त चार्ट है, एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न निचले स्तरों पर बन रहा है और टाटा मोटर जो है वो 360 रुपए के लेवल से आपको बहुत जल्द दिखाएगा। तो मेरी राय में अनिल जी गिरावट में अगर आज मिलता है तो डेफिनेटली बाय करें, 360 का टारगेट होगा और 360 पार हुआ तो फिर ये स्टॉक नई टेरिटरी में चला जाएगा। तो इन स्तरों पर होल्ड करने की राय है और गिरावट में मिलता है तो इसको खरीदारी करने की।
बिल्कुल, कल काफ़ी एक्शन में था टाटा मोटर्स, टाटा मोटर्स डीवीआर, और आज की सुस्ती में अगर गिरावट मिले तो फिर खरीदारी का मौका भी बन सकता है, इस पर नजर रखिए। आइए स्वागत करते हैं वागले साहब का भी। वागले साहब गुड मॉर्निंग सर, बताएं आपकी pick of the series.
Deepanshu good morning, Anil ji good morning. मेरी पिक ऑफ द सीरीज होंगी एचपीसीएल हिंदुस्तान पेट्रोलियम। 300 का बंद है, इसका पैटर्न दो हफ्ते पहले एक इनवर्स हेड एंड शोल्डर का एक ब्रेकआउट है और पूरे वॉल्यूम के साथ ये निकला है, तो ये मूव कंटिन्यू होनी चाहिए। 330 340 की अपसाइड में देख रहा हूँ, अभी 300 का भाव है। आज के जैसे करेक्टिव मूव में अगर मिलता है 295 290 ये रेंज में आपको लेना चाहिए। 275 का आपका स्टॉप लॉस होगा और आपका टारगेट 330 से 340 होगा ये महीने का।
बिल्कुल, तो एचपीसीएल पर रखे नज़र। कल मैनेजमेंट के साथ भी हम बात कर रहे थे एमके सुराना साहब, और उन्होंने भी बताया कि काफ़ी प्लान्स है कंपनी के आगे जाकर डाइवर्सिफाई भी कर रहे हैं, क्लीन एनर्जी में भी हैं और साथ ही ईवी चार्जिंग स्टेशंस भी लगा रहे हैं। तो नज़र रखिए ऑयल मार्केटिंग कंपनीज और इस सीरीज़ के लिए वो अगले साहब 10 से 15% की गेन इस पर आते हुए देखते हैं।